south Indian style में कटहल की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने कटहल को अच्छी तरह धो के हल्दी नमक डाल के अच्छे से पका लिया है। ऑलमोस्ट आपको आधे से ज़्यादा पका लेना है क्योंकि बाद में हम इसको नहीं पकाएँगे। यहाँ पे मैंने कटहल को थोड़ा सा ग्राइंड कर करके ले लिया है। साथ में लिया है गीला नारियल, लाल चार पाँच लाल सूखी मिर्च, लहसुन, जीरा, कड़ी पत्ता और यहाँ पे मैंने तड़के के लिए लिया है राई और उड़द की दाल। आप चाहे तो चने की दाल भी ले सकते हैं। एक चम्मच तेल में मैंने गरम कर लिया था और उसमें राई, उड़द की दाल और लहसुन डाल दिया है। जैसे ही राई तड़क गई, उड़द की दाल और लहसुन डाल दिया है। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। लहसुन को मैं ज़्यादा लाल नहीं करूँगी यहाँ पे, क्योंकि ज़्यादा लाल वाला लहसुन जो है इन सब्जियों में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। थोड़ा सा लहसुन चला लेंगे उसके बाद मैं यहाँ पे लाल मिर्च ऐड लाल जो मिर्च मैंने निकाली है वो ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो लहसुन को और लाल मिर्च जो है ग्राइंडर में थोड़ा सा दरदरा सा ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं, इसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मैंने यहाँ पे लाल मिर्च ऐड कर दी है, साथ में मैं यहाँ पे कड़ी पत्ता भी ऐड कर दूँगी अभी। इसका इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इस तड़के की। ये हमारा तड़का यहाँ पे तैयार हो गया है। इसमें अब हम जो हमने ग्राइंड करके रखा था कटहल, वो डालेंगे। ये जो कटहल है इसको आपको मिक्सी को चालू बंद करके चलाना है, एकदम से पीस नहीं लेना है, क्योंकि आप अगर बहुत ज़्यादा पीस लेते हो तो फिर उसका पेस्ट बन जाएगा। तो आपको हल्का सा चालू बंद चालू बंद करके इसे दरदरा पीस लेना है। इसको हम थोड़ा सा चलाएंगे और जैसे ही ये थोड़ा सा अच्छे से मिक्सअप हो जाए मसाला, इसके बाद हम आगे की प्रोसीजर करेंगे। यहाँ पे मैंने जो गीला नारियल और दो चार कड़ी पत्ता, साथ में जीरा, इसको मैं दरदरा पीस लूँगी। और ये जो पिसा हुआ मटेरियल है वो हम इसमें ऐड करेंगे अभी। ये देखो कितना अच्छा बन के आया है। अभी इसमें हम गीला नारियल का जो हमने दरदरा पीस के रखा है वो मसाला ऐड कर देंगे। ये एक साउथ इंडियन डिश है। इस तरह से बहुत सारी सब्जियां बनती है, कैबेज बनती है, लौकी भी इस तरह से बनाई जा सकती है। South Indian dish side dish होती है ये, क्योंकि जो हम लोग थाली में जो सूखी सब्ज़ी रखते हैं हमेशा, उस तरह से इसका इस्तेमाल होता है था, साउथ इंडियन थालीज़ में। इसमें अगर हम थोड़ा सा एक चम्मच नारियल तेल ऐड करें तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा निकल के आता है। देखिए कितनी सुंदर बनी है ये, हेल्दी और एकदम मिर्च मसाले से बिल्कुल दूर, पर बहुत टेस्टी है। हम लोग बारिश में इसको ज़्यादा बनाते हैं क्योंकि बारिश में जो है ये प्लेट तक जाती ही नहीं है, इसको नाश्ते की तरह ही खा ले खा लेते हैं सब लोग, बहुत अच्छी लगती है।
तो आपको कटहल की सब्ज़ी बनाने के बाद कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।